हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं chapter the adventure written by Jayant Narlikar. Story शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि स्टोरी थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है और जो ये हमारे मेन कैरेक्टर हैं गंगाधर पंत गायतोंडे, ये एक हिस्टोरियन हैं और ये सेमिनार्स में जाते हैं, लेक्चर्स भी देते हैं और अभी भी एक सेमिनार में जा रहे हैं और रास्ते में क्या होता है, इनकी जो कार है वो एक ट्रक के साथ कोलाइड कर जाती है और इनका ऐसा एक्सीडेंट होता है कि कोमा में पहुँच जाते हैं और कोमा में पहुँचने के बाद वो एक अलग ही दुनिया के ख्यालों में डूब रहे हैं, क्योंकि जिस टाइम इनका एक्सीडेंट हुआ था उस टाइम में हिस्ट्री की किसी चीज़ के बारे में सोच रहे थे, तो इनके दिमाग में वही चल रहा है और वही जो पुरानी चीज़ है वही इनके दिमाग में बार बार आ रही है। तो इनको ऐसा लगता है कि ये जो चीज़ें हैं डिफरेंट कैसे हैं। फिर ये अपने एक दोस्त के साथ जब ये होश में आ जाते हैं, अपने एक दोस्त राजेंद्र जी से शेयर करते हैं, तो वो इन्हें क्वांटम थ्योरी के बता, बारे में बताते हैं। तो चलिए हम देखते हैं क्या है ये क्वांटम थ्योरी और किस तरह से जो हमारे राइटर हैं वो अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। ओके, बिना देर के स्टार्ट करते।
So in this chapter there is a professor, Professor Gaitonde, who is a historian and he is on his way to give a lecture on the implications of catastrophe theory in the third battle of Panipat. तो जब वो अपने रास्ते में होते हैं अपना लेक्चर देने के लिए, तो क्या होता है कि उनकी कार का ट्रक के साथ कोलाइड हो जाते हैं, एक्सीडेंट हो जाता है उनका, और वो क्या होता है कि वो कोमा में चले जाते हैं। और जब ये जो सीन है ये रियल वर्ल्ड का है, और अब इस स्टोरी में जो भी प्रोफेसर गायतोंडे हैं वो थोड़ी थोड़ी देर में रियल वर्ल्ड से पैरेलल वर्ल्ड में शिफ्ट करते जाएँगे, और मैं आपको बता दूँगी कि कब वो रियल वर्ल्ड है और कब पैरेलल वर्ल्ड है। तो जब वो कोमा में चले जाते हैं तो ही इज़ वेरी अनकॉन्शियस, और उनका जो शिफ्ट है वो रियल वर्ल्ड से पैरेलल वर्ल्ड में हो जाता है। और वहाँ पर क्या होता है कि वो एक्सपीरियंस करते हैं कि वो एक अनदर दुनिया में आ गए हैं और जहाँ की हिस्ट्री जो है वो बिल्कुल ही डिफरेंट है उनके रियल वर्ल्ड से। तो जो रियल वर्ल्ड है उसमें जो अफगान्स हैं वो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में मराठास को किल कर देते हैं और विश्वास राव की डेथ भी हो जाती है। लेकिन जो पैरेलल वर्ल्ड है उसमें बिल्कुल अपोजिट हो जाता है। जो मराठास हैं वो जीत जाते हैं और विश्वास राव जो है वो बच जाते हैं एक बुलेट से। अब इस चीज़ को और ज़्यादा जानने के लिए वो अपने पैरेलल वर्ल्ड में ही कहाँ जाते हैं, मुंबई जाते हैं। तो अपने पैरेलल वर्ल्ड में वो ट्रैवल करते हैं और वो ऐसा सोचते रहते हैं कि मैं ट्रैवलिंग कर रहा हूँ, मैं पुणे से बॉम्बे जा रहा हूँ। और तो जब वो बॉम्बे पहुँचते हैं तो वो क्या देखते हैं कि जो बॉम्बे है ना वो बहुत ज़्यादा चेंज्ड है, वो वाला बॉम्बे नहीं है जो रियलिटी में अब है। जो बॉम्बे वहाँ का है वो इंडिपेंडेंट से पहले का है, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले का, जहाँ पे एंग्लो इंडियंस हैं और वहाँ पे यूनियन जैक भी हैं, शॉप्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट थी जैसे कि इंडिपेंडेंस से पहले की थी।
और सारी बिल्डिंग्स वगैरह जो थी वो बहुत बिल्कुल डिफरेंट थी। 1947 से पहले वाला सीन जो था उनको सब नज़र आ रहा था अब। And after that he entered Forbes Forbes building. वहाँ पर वो एंटर करते हैं फोर्ब्स बिल्डिंग में, जहाँ पे वो रिसेप्शनिस्ट से पूछते हैं कि यहाँ पे कोई विनय गायतोंडे नाम का कोई पर्सन है। तो रिसेप्शनिस्ट जो है वो बताती हैं कि यहाँ पे तो इस नाम का कोई भी पर्सन नहीं है। तो वहाँ से निकल कर कहाँ जाते हैं? लाइब्रेरी में जाते हैं, रीडिंग द हिस्ट्री वॉल्यूम्स. अब जब वो लाइब्रेरी जाते हैं तो वो हिस्ट्री बुक्स ऑर्डर करते हैं और उनके सामने बहुत सारी हिस्ट्री बुक्स आ जाती हैं। तो वहाँ पे फाइव वॉल्यूम्स उनके सामने टेबल पर होती हैं और फाइव वॉल्यूम में से वो सिर्फ फोर वॉल्यूम्स ही पढ़ते हैं। तो जो वो फोर वॉल्यूम्स पढ़ते हैं उनमें क्या मेंशन होता है? उनमें किंग अशोका से लेके थर्ड बैटल ऑफ पानीपत की जितनी भी हिस्ट्री है ना, वो उन वॉल्यूम्स में होते हैं। अब यहाँ तक जो हिस्ट्री थी वो बिल्कुल वैसी ही थी जैसी कि उनको पता थी, बिल्कुल सेम टू सेम वैसी ही थी। लेकिन जो हिस्ट्री है उसमें शिफ्ट कहाँ पे आता है? जो हिस्ट्री उनको जो चेंज नज़र आती है वो शिफ्ट जो है वो कहाँ पे नज़र आता है? एक डिफरेंट टर्न कहाँ पे लेता है? जब वो फिफ्थ वॉल्यूम में चेंज होता है। और फिफ्थ वॉल्यूम का नाम क्या था? बहुशाह बंची बखर। ये नाम आपको याद रखना है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो ये जो बुक थी ना बहुचाह बहुशाह बंची बखर, ये उनके बिलीफ को सपोर्ट करती थी कि मराठा जो है वो अफगान्स के अगेंस्ट जीत चुके हैं। और after that he reads that Vishwasrao narrowly escape from the bullet and उसके बाद वो आगे पढ़ते हैं कि इंडिया जो है वो डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ता है एंड एबसेंट माइंडेडली उनको पता नहीं चलता कि एकदम से वो उस बुक की कॉपी अपने बुक पॉकेट में डाल लेते हैं। And after that he goes out of library और उसके बाद लाइब्रेरी से वो बाहर चले जाते हैं। And now he reaches Azad Maidan. अब वो कहाँ पहुँच जाते हैं लाइब्रेरी से निकलने के बाद? वो आज़ाद मैदान में पहुँच जाते हैं। वहाँ पे वो देखते हैं कि एक बहुत ज़्यादा क्राउड है, असेंबल हो रखी है एक लेक्चर देने के लिए। तो वहाँ पर गायतोंडे देखते हैं कि जो चेयरमैन की सीट वेकेंट है, वहाँ कोई भी नहीं बैठा है, वहाँ पे कोई भी नहीं था। तो प्रोफेसर गायतोंडे क्या करते हैं कि खुद माइक उठाते हैं और स्पीच देना शुरू कर देते हैं। तो जो ऑडियंस है ना, वो बिल्कुल भी उनका लेक्चर सुनने के लिए मूड में नहीं है। ऑब्वियसली आपने किसी चेयरपर्सन को बुलाया और आप उनका वेट कर रहे हैं और कोई आकर बोलना यानी कि लेक्चर देना शुरू कर दे तो आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। तो वैसे ही जो ऑडियंस थी वो भी नहीं सुनना चाहती थी प्रोफेसर गायतोंडे का लेक्चर। तो ऑडियंस क्या करती है, एग्स एंड टमाटोज़ उनके ऊपर फेंकना शुरू कर देती है और आफ्टर that professor जो हैं वो क्राउड के अंदर ही लोस्ट हो जाते हैं, वो भीड़ में ही गायब हो जाते हैं, गुम हो जाते हैं, किसी को भी पता नहीं चलता। And now conversation with Rajendra Deshpande. अब ये जो कन्वर्सेशन है ना, ये रियल वर्ल्ड में हुआ है, ये पैरेलल वर्ल्ड में नहीं हुआ है। तो जब प्रोफेसर गायतोंडे कोमा से बाहर आते हैं, अपनी कॉन्शियसनेस गेन कर लेते हैं, तो वो राजेंद्र देशपांडे से बात करते हैं। अब राजेंद्र देशपांडे को वो बताते हैं कि मैंने ये सारी चीज़ें देखी हैं, मैंने बहुशाही बंशी बखर जो है वो पढ़ी है। तो एबसेंट माइंडेडली जो उन्होंने कॉपी अपनी पॉकेट में डाली थी वो राजेंद्र देशपांडे को दिखाते हैं, लेकिन एक्चुअल में वो कॉपी नहीं होती, वो वही नोट्स होते हैं जो उन्होंने अपने लेक्चर के टाइम पे अपने पास रखे हुए थे। वो नोट उन्हें दिखाते हैं और वो उन्हें बताते हैं कि मैं तो ऑलरेडी, ऑलरेडी लेक्चर दे चुका हूँ आज़ाद मैदान में। तो राजेंद्र देशपांडे जो हैं वो उन्हें बताते हैं कि तुम जो ये सारी चीज़ें है ना जो एक्सपीरियंस कर रहे हो ना, it's all because of the catastrophe theory. अब राजेंद्र देशपांडे जो हैं वो प्रोफेसर को समझाते हैं कि कैटेस्ट्रोफ थ्योरी में क्या होता है कि अगर थोड़ा सा भी चेंज आता है आपके सर्कमस्टांसेस में, आपकी सिचुएशन में, तो आपके बिहेवियर में भी थोड़ा सा चेंज आता है, एक सडन शिफ्ट हो जाता है आपके बिहेवियर में, एकदम से परिवर्तन हो जाता है आपके व्यवहार में, आपकी सोच में और आपके माइंड में, बिल्कुल कुछ ऐसा चेंज होने लग जाता है। कैटेस्ट्रोफ थ्योरी के बारे में बता रहे हैं देशपांडे उनको। और वैसे ही अगर हम थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में ये चीज़ अप्लाई करते हैं तो मराठा जो हैं वो अपने लीडर विश्वास राव और भाऊ साहब उनको खो देते हैं, उनका जो मोराल है वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है, उनको बहुत बुरा फील होता है। तो वैसे ही वो कहते हैं कि जैसे अब आपका एक्सीडेंट हुआ था ना, आप में सडन शिफ्ट हुआ था, आप भी रियल वर्ल्ड से पैरेलल वर्ल्ड में चले गए थे, आपने वो चीज़ जो है वो एक्सपीरियंस कर ली थी कि वहाँ पर जो चीज़ दिमाग में उनके चल रही थी ना कि मेरे, अ, वहाँ जा रहा हूँ और भाषण देने के लिए जा रहा हूँ, और वो सारी चीज़ उन्होंने कहा कि आपने एक्सपीरियंस कर ली थी, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि आपने ये सब कुछ किया है। और इसके बाद कहते हैं lack of determinism in quantum theory. उसके बाद वो कैटास्ट्रोफ थ्योरी के बाद में देशपांडे जो हैं उन्हें एक और थ्योरी के बारे में बताते हैं जिसका नाम है lack of determinism in quantum theory. और इसमें क्या होता है कि the behaviour of electrons orbiting the nucleus in an atom can not be predicted. कि इसमें जो वो बताते हैं कि, अ, वो इसमें जंप करते हैं from high to low level and they can send a pulse of radiation, है ना, और कि उसमें जो है, अ, रेडिएशन की पल्सेस की भी, अ, चेंज हो जाती है और जंप जो है उनका कहाँ हाई से लो लेवल में हो जाता है, मतलब हम आज की एज में और पीछे की एज के बारे में सोच रहे हैं तो पीछे की एज में चले जाते हैं।
और वो उन्हें बताते हैं कि रियलिटी जो है ना वो कभी भी वन साइडेड नहीं होती, ज़रूरी नहीं है कि जो रियल वर्ल्ड है उसके अलावा कोई और वर्ल्ड एग्जिस्ट ही ना करता हो। इनफैक्ट वो उन्हें बताते हैं कि एक टाइम पर दो अल्टरनेटिव वर्ल्ड्स जो हैं वो एग्जिस्ट कर सकते हैं, एक तो वो जिसमें हम रह रहे हैं और एक वो जिसके बारे में हम सोचते हैं। और आपने भी यही चीज़ एक्सपीरियंस की है, आप भी रियल वर्ल्ड से पैरेलल वर्ल्ड में ही गए होंगे, तो आपको ऐसा लग रहा है कि आपने जो जो भी एक्सपीरियंस किया वो जस्ट अभी किया है। तो वो उन्हें बताते हैं कि जब आपका एक्सीडेंट का टाइम था उस टाइम में भी आप कैटेस्ट्रोफ थ्योरी के बारे में सोच रहे हों और जो है थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के बारे में सोच रहे हो, ये भी हो सकता है, और इसीलिए आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। और then he tells कि उस टाइम पर जो न्यूरॉन्स हैं ना इन योर ब्रेन, आपके दिमाग के जो न्यूरॉन्स हैं उन्होंने एक ट्रिगर की तरह एक्ट किया, काम किया और उन्होंने आपको जंप किया रियल वर्ल्ड से पैरेलल वर्ल्ड में, वास्तविक दुनिया से एक अलग दुनिया में उन्होंने आपको शिफ्ट कर दिया और इस वजह से आपका जो शिफ्ट है वो अकर हुआ है। Okay, thanks, don't forget to subscribe.